हेलो फ्रेंड्स, मैं सर्वेश श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं The sandesh institute. आज हम लोग जो है चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती पर। जी हाँ, उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती पर जो है हम लोग जो है आज चर्चा करेंगे, जो कि शासन द्वारा जो है इसको मंजूरी मिल चुकी है लेखपाल पदों की भर्ती के लिए। तो आज हम जानेंगे कि उसका जो है सिलेबस क्या होगा, लेखपाल की सिलेबस क्या होगा, कितना उसका एज है एंड आवेदन कब करना है, ये सब सारी चीज़ें जो है आज हम लोग जो है समझेंगे। सो आते हैं, देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हमने लिखा है कि उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती 2020, ठीक है, ये लेखपाल पदों की भर्ती होनी है, जिसमें से लेखपाल पदों की भर्ती जो है राजस्व परिषद कराते थे। देखेंगे राजस्व परिषद लेखपाल पदों की भर्ती जो है, इसके पहले जो है जो जो भर्ती हुई थी एक डेढ़ साल पहले जो है, तो वो भर्ती राजस्व परिषद के द्वारा जो है कराई गई थी और लेखपाल पद की भर्ती राजस्व परिषद ही कराती है। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि राजस्व परिषद ने जो है परीक्षा कराने के लिए, एग्जाम कराने के लिए जो है यूपी ट्रिपल एस सी को दे दिया है। ठीक है, मीन्स जो राज जो राजस्व परिषद जो था उसने जो है एग्जाम कराने के लिए जो है और दे दिया है यूपी ट्रिपल एस सी को, जो कि आप जानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी का फुल नेम यदि हम जानते हैं तो Uttar Pradesh subordinate services selection commission, जिसको हम लोग हिंदी में जो है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हम लोग कह सकते हैं। मीन्स उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा यह लेखपाल पदों की भर्ती होना सुनिश्चित कर दिया गया है। अब हम क्या करेंगे कि ये जो है कितना पद है इसमें जो है, ठीक है, तो देखेंगे ये जो पद होगा आपका ये बावन सौ पद है। ठीक है, ये पद जो होगा ये बावन सौ पदों की भर्ती करानी है लेखपाल की। इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल हम देख सकते हैं कि जो लेखपाल पदों की जो भर्ती था, जिसमें से टोटल हमारे जो है तीस हजार आठ सौ सैंतीस, ये पूरा जो पद था हमारा जो है तीस हजार आठ सौ सैंतीस पद था, जिसमें से आपके चौबीस हजार लेखपालों की भर्ती हो चुकी है। ठीक है, लेखपाल की जो भर्ती थी चौबीस हजार हो चुकी है, उसका सीट भर चुका है। अब जो है यदि हम तीस हजार आठ सौ सैंतीस में चौबीस हजार यदि हम माइनस करते हैं तो हम लोगों को जो है मतलब कि लेखपाल की भर्ती कितना होना चाहिए, छह हजार आठ सौ सैंतीस होना चाहिए।
छः हज़ार आठ सौ सैंतीस लेखपाल की भर्ती के लिए अभी जगह खाली है, उसकी जो पूर्ति करानी है, जिसमें से हमें पद आपका शासन ने आदेश दिया है बावन सौ पदों के लिए, तो छः हज़ार आठ सौ सैंतीस में यदि हम बावन सौ माइनस करते हैं तो अभी भी जो है एक हज़ार छह सौ सैंतीस पद हमारा जो है अभी भी खाली रहेगा। ठीक है, तो ये बावन सौ पद को पूरी भरपाई हो जाने के बाद, पूरी जो है सिलेक्शन हो, हो जाने के बाद, तब इसके बाद सेकेंड टर्म में जो है एक हज़ार छह सौ सैंतीस पदों की दोबारा जो है नियुक्ति कराई जाएगी। ठीक है, अब आप देखेंगे इसमें जो है सबसे पहले हम समझेंगे कि इसका आवेदन कैसे करना है। ठीक है, आवेदन जो है लेखपाल पद की जो भर्ती हमारी है उसका हम लोग आवेदन कैसे करेंगे। तो आवेदन जैसा कि न्यूज़ के माध्यम से जो है जानकारी मिली है कि लॉकडाउन के बाद जो है तुरंत इसकी भर्ती कराई जाएगी। तो लॉकडाउन जो है आपका संभवतः तीन मई तक यदि समाप्त हो जाता है तो इसकी जो है ऑनलाइन जो है इसका मई लास्ट तक इसका फॉर्म जो है विज्ञापन इसका निकल जाएगा, जो कि यहाँ से फॉर्म स्टार्ट हमारा हो जाएगा फिल करना आपका, यानी कि मई लास्ट तक यदि तीन मई तक लॉकडाउन यदि समाप्त हो जाता है तो लास्ट मई तक जो है इसका फॉर्म भी इसका विज्ञापन निकल जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो है इसके हम क्वालिफिकेशन देखते हैं कि जो है इस लेखपाल पदों की जो है इसका क्वालिफिकेशन क्या होगा। तो क्वालिफिकेशन हम देखेंगे, इसका क्वालिफिकेशन जो होगा ten plus ten plus two means आपका इंटरमीडिएट इसका क्वालिफिकेशन होगा आपका। बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स के माइंड में कभी-कभी ऐसा कंफ्यूजन आ रहा है या बहुत से ऐसे जो है फ़ोन कॉल करके जो है बच्चे पूछते हैं कि सर इसका क्वालिफिकेशन क्या होगा। तो इसका क्वालिफिकेशन यही है कि इसका इंटरमीडिएट क्वालिफिकेशन होगा लास्ट आपका, इसका ग्रेजुएशन नहीं है, इसका टेन प्लस टू ही होगा। और इसमें प्लस पॉइंट आपका ये होगा कि उस इंटरमीडिएट के साथ जो है आपका ट्रिपल सी होना जरूरी होगा। ठीक है, ये ट्रिपल सी क्या है? ट्रिपल सी एक कंप्यूटर एक सर्टिफिकेट होता है जो ये गवर्नमेंट जॉब के लिए ये अथॉराइज है, जो कि यहाँ पर ten plus two intermediate pass out होने के बाद आपका सर्टिफिकेट ट्रिपल सी का बच्चे का पास होना चाहिए, तभी ये फॉर्म जो है अप्लाई कर पाएगा। अब यह भी थोड़ा सा डाउट होता है कि क्या सर अपेयरिंग वाले भी फॉर्म सर फिल कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। देखिए, जो गवर्नमेंट का जो रूल होता है, जब उसका विज्ञापन जब निकलता है, उसके विज्ञापन निकल निकलने के पहले का सर्टिफिकेट होना चाहिए। रूल तो यही है गवर्नमेंट का आपका। लेकिन यदि इसमें जो है यदि कुछ छूट दे देता है तो कुछ बच्चे इसमें अपेयरिंग वाले भी आ सकते हैं। अब न्यू जो है जो भी उसका अपडेट आएगा उसकी जानकारी आपको बताई जाएगी। ठीक है, तो ट्रिपल सी होना जो है इसमें जरूरी होगा। इसमें ये आ, क्योंकि बिना ट्रिपल सी का हम जो है उसको फॉर्म को अप्लाई हम लोग नहीं कर पाएंगे। सो ट्रिपल सी होना जरूरी होगा। और एक चीज़ और आपको ट्रिपल सी के बारे में थोड़ा सा और हम कंसेप्ट क्लियर कर दें आपको जो है कि बहुत से ऐसे जो है बच्चे कंफ्यूजन में होते हैं कि सर जो है ट्रिपल सी हम लोग कहाँ से करें, और तमाम ऐसे जो है कुछ स्कूल्स हैं, कुछ इंस्टीट्यूट हैं, कुछ कोचिंग वाले ऐसे कुछ होते हैं कि जो है बच्चों को जो है थोड़ा सा भ्रमित करते हैं, ठीक है, और अपनी जो स्पेशल साइट बनाकर जो है उसको ट्रिपल सी कोर्स का नाम देकर जो है उसका क्या करते हैं, वो सब सर्टिफिकेट इशू करते हैं। तो वो जो होगा वो इनवैलिड होगा, वो सर्टिफिकेट इसमें काम नहीं करने वाला है। वो ट्रिपल सी आपका सर्टिफिकेट वो काम करेगा जो डोयक सोसाइटी द्वारा होगा। मीन्स एनआईटी जो है डोयक सोसाइटी का जो एक और नेम आपका दिया गया है एन आई ई एल टी दिया गया है, जो कि उसी के द्वारा जो भी आप, आपके पास प्रमाण पत्र होगा वही जो इसमें फॉर्म आप अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा जो अप्लाई नहीं कर पाएंगे। मीन्स यह सर्टिफिकेट सिर्फ और सिर्फ जो है डोयक सोसाइटी का एनआईटी के द्वारा ही इशू होना चाहिए, तभी आप इसमें फॉर्म फिल कर पाएंगे। अब इसके बाद जो है हम एज की बात करते हैं, ठीक है, इसमें एज होता है, इसमें एज आपका मिनिमम 18 और मैक्सिमम 40 आपका यहां पर जो एज दिया गया। देखेंगे इसमें जो एज होगा वो एज कितना होगा, 18 स्टार्टिंग होगा और लास्ट आपका जो है इसमें 40, इसमें मतलब मीन्स 18 से 40 की आपका एज इसमें होने चाहिए इस फॉर्म को फिल करने में। और एक चीज और आपको बता दें हम यहाँ पर कि इस एग्जाम में जो होगा नेगेटिव मार्किंग किया जाएगा, ठीक है, इसमें नेगेटिव मार्किंग होगा, वह भी नेगेटिव मार्किंग आपका होगा 1/3 होगा, ठीक है, 1/3 क्या होगा इसमें निगेटिव मार्किंग होगी आपकी जो है। तो निगेटिव मार्किंग के लिए भी आपको तैयार रहना है कि आपकी निगेटिव मार्किंग भी 1/3 होगा। इसमें ट्रिपल सी की सर्टिफिकेट चाहिए, वह भी डोयक सोसाइटी द्वारा एनआईटी के द्वारा ही आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए आपका, ठीक है। ये क्लियर हो चुका है, एज भी क्लियर हो गया है आपका जो है कि 18 साइज आपका एज होना चाहिए, क्वालिफिकेशन भी आपको क्लियर हो गया है कि आपको इंटरमीडिएट होना चाहिए, ठीक है। ये सब सारी चीजें जो यहाँ पर क्लियर हो चुकी है। अब इसमें हम क्या, क्या करेंगे कि इसमें जो है एग्जाम्स का कुछ हम पैटर्न समझते हैं कि एग्जाम्स का पैटर्न क्या होगा। आपको इसका सिलेबस हम जानते हैं। इसमें सिलेबस, इसमें सिलेबस में आप देखेंगे, यहां पर लिख देते हैं सिलेबस में जो है आपका सबसे पहले मैथ रहेगा, ठीक है, सबसे पहले क्या रहेगा, मैथ रहेगा। इसके बाद जो है हिंदी है, इसके बाद जो है जीके जीएस होगा, इसके बाद जो है इसके बाद ग्रामीण विकास होगा। इसमें जो है ये एग्जाम का पैटर्न जो होगा इसमें फोर पार्ट्स में आपको डिवाइड किया गया है। पहले सेशन में आपका मैथ होगा, हिंदी होगा, जी जीके जीएस होगा एंड ग्रामीण विकास होगा। ठीक है, ये सारी चीजें जो है आपका इस लेखपाल एग्जाम में पूछा जाना है, ये कंफर्म है, इसका यही सिलेबस है। और आप इसमें देखेंगे कि ये जो इसमें इसमें कितने इसमें कितने क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे आपके। ठीक है, इसके पहले भी जो भर्ती हुआ करता था आपका, जो लेखपाल जो राजस्व परिषद जो कराती थी, उसमें भी क्या था कि आपका हंड्रेड क्वेश्चन होता था, लेकिन उसमें एट्टी मार्क्स का जो है, एट्टी मार्क्स का जो रिटर्न एग्जाम हुआ करता था और ट्वेंटी मार्क्स का क्या था, इंटरव्यू था आपका। तो टोटल हमारा कितना हो गया, हंड्रेड मार्क्स हो गया हमारा जो है, यानी कि एट्टी का रिटर्न एग्जाम, ट्वेंटी का जो इंटरव्यू होता था आपका। लेकिन यहाँ पर जो है सबसे बड़ी बात यहाँ पर इस एग्जाम में यही है कि इसमें जो इंटरव्यू नहीं है, आप डायरेक्ट रिटर्न आप एग्जाम देंगे, रिटर्न एग्जाम देने के बाद तुरंत आपका जो क्या होगा, सिलेक्शन होगा। ठीक है, क्योंकि इसमें आपका इंटरव्यू यहाँ पर इंटरव्यू यहाँ पर हटा दिया गया है। ट्वेंटी मार्क्स का जो इंटरव्यू हुआ करता था, सबसे बड़ी बात यही है कि आपका इंटरव्यू इस एग्जाम में नहीं है। जो यूपी ट्रिपल एस सी जो एग्जाम कराने वाला है उसमें आपका इंटरव्यू नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन जो क्या होगा आपके इंटरव्यू पर, सॉरी आपके रिटर्न एग्जाम पर ही होगा आपका जो है। ठीक है, अब इसमें देखेंगे, इसमें फोर पार्ट हो गया है। मैथ के क्वेश्चन हमारे यहाँ हो जाएंगे ट्वेंटी, सब ट्वेंटी ट्वेंटी रहेगा, सॉरी ट्वेंटी फाइव रहेगा, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेंटी फाइव आपका। मीन सारे क्वेश्चन जो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के क्वेश्चंस आपके रहेंगे। ठीक है, टोटल हमारा आपको हो जाता है हंड्रेड मार्क्स आपका। इस हंड्रेड मार्क्स में जो है हम लोग को जो अच्छे से जो है पूरी तैयारी कर लेना है और आपको ऐसा नहीं देखना है कि जो है लॉकडाउन समाप्त होने के बाद जब उसका विज्ञापन निकलेगा तब हम, हम लोग जो है चलेंगे तैयारी करने आपका। ये सब सारी चीज़ें माइंड से निकाल लीजिए, क्योंकि सफलता प्राप्त करने के लिए जो है हम एक लंबे टर्म से जब तक हम उसका जो है प्रयास नहीं करेंगे तब तक हम लोगों को सफलता नहीं मिलेगी। तो सफलता आपको लेना है, ठीक है, तो आज से ही और अभी से आप स्टार्ट हो जाइए। आपका पैटर्न जो है आप देख लीजिए, पैटर्न हमने आपको बता दिया है कि math, Hindi and GK GS में आपका जीएस में क्या होगा कि हिस्ट्री रहेगा, ठीक है, हिस्ट्री रहेगा, सिविक्स रहेगा, इसके बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा, ठीक है, इसके बाद अर्थव्यवस्था रहेगा। ये सब सारी चीज़ें जो है जीएस में आपको मिलेगी, जो कि आपको सारी चीज़ें आपको पढ़ना होगा। इस पर ग्रामीण विकास का भी क्वेश्चन इसमें 25 क्वेश्चन इसमें आपके आएंगे। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चंस आपके जो है यहाँ पर हंड्रेड क्वेश्चन आपके यहाँ पर आएंगे। ठीक है, और अच्छे से आपको पूर्ण रूप से तैयारी कर लेना है। ठीक है, और तैयारी करने के साथ ही जो है इसमें सारे सिलेबस आपके इस हम चैनल के माध्यम से जो है आपको पूरी लेखपाल की पूरी स्टेप बाय स्टेप हम आपको अपडेट देते रहेंगे। और इसमें मैथ का भी क्लास आपको हम देंगे, इसके बाद जो है हिंदी के भी क्लास चलेगा, ठीक है, ग्रामीण विकास का भी पूरा आपके इसमें स्टेप बाय स्टेप चलते रहेंगे जो है। तो ये लेखपाल भर्ती की पूरी जो स्टेप बाय स्टेप हमारे जो भी होगा ये पूरा यहाँ पर जो है इस ये इस प्लेटफॉर्म के द्वारा जो है आपको सारी चीज़ें हम यहाँ पर देंगे। और इसके बाद जो है हमारे चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में आप शेयर करिए, ताकि जो है और भी बच्चे इस लेखपाल पद की भर्ती के लिए जो भी उन सभी का थोड़ा सा हेल्प मिल पाए, उसकी जानकारी उसको मिल पाए। और हम मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।